गुड मॉर्निंग दोस्तों, फुटबॉल जेली के बारे में हम बात करेंगे। ये जो मैच होने वाला है O S K versus V I S के दरमियान, इस वीडियो में दोस्तों हम आपके साथ टीम एनालिसिस करेंगे, साथ ही साथ आपको top class three grand league teams का भी प्रीव्यू दिखाएंगे कि प्लेयर्स, प्लेयर स्टेटस और top class captain vice captain options के बारे में भी जानकारी देंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, इस मैच से जुड़ी कोई भी जानकारी और लाइनअप्स निकलने के बाद बिल्कुल free of cost prime teams पाने के लिए आप हमसे हमारी टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन हो सकते हो। टेलीग्राम की लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले प्यारे दोस्तों दोनों टीम्स की रीसेंट परफॉर्मेंस जानना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों अगर हम बात करेंगे OSK की, तो O S K, O S K ने लास्ट फाइव मैच में केवल एक मैच जीता है। VIS की बात करेंगे तो लास्ट फाइव मैच में दोस्तों इन्होंने दो मैच विन किए हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करेंगे डिटेल में, आपको डायरेक्ट टीम्स का प्रीव्यू दिखाते हैं, साथ ही साथ आपको प्लेयर स्टेटस भी बताएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, इन टीम्स को कॉपी नहीं करना है, ये डेमो टीम्स है गाइड करने के लिए। दूसरी बात ये है कि आपको टेलीग्राम पर चार प्राइम टीम्स मिलेंगे, जिसमें से दो ग्रैंड लीग के लिए होंगे, एक हेड टू हेड टीम होगा और एक स्मॉल लीग टीम भी आपको मिल जाएगा। तो फिर आपको और क्या चाहिए? तो चलिए शुरू करते हैं टीम नंबर वन से, फिर सेकंड और थर्ड की बात करते हैं। वन बाय वन टीम की आपको तो वन बाय वन टीम का दोस्तों आपको प्रीव्यू दिखाते हैं। सबसे पहले अगर गोलकीपर की बात करेंगे दोस्तों, इसने अभी तक कोई रीसेंट मैच तो खेला नहीं है, लेकिन इस मैच में खेलने के चांसेस इस प्लेयर के बनते हैं। अगर इस प्लेयर को खेलने का मौका मिला तो ये एज अ प्लेयर ही मेरे अंदाज से टीम में ठीक रहेगा। कैप्टन वाइस कैप्टन तो नहीं बना सकते इसको, नया प्लेयर है। तो अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर नीचे वाले प्लेयर्स की, यानी फॉरवर्ड सेक्शन की बात करेंगे। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन जो है वाई मोटो देखने को मिलेंगे, एल पेरेरा देखने को मिलेगा, ए पैट्रिक देखने को मिलेंगे। एल पेरेरा पेरेरा की बात करेंगे दोस्तों, ये जो बीच में प्लेयर आपको देखने को मिल रहा है, इसने दोस्तों अभी तक इस लीग में दो गोल स्कोर किए हैं और बाकी तरीके से भी आपको पॉइंट दे सकता है, जैसे कि दोस्तों शॉट्स ऑन टारगेट की, पासेस, चांसेस क्रिएटेड। और ए पैट्रिक की बात करेंगे, पैट्रिक ने अभी तक एक गोल स्कोर किया है। वाई मोटो की बात करेंगे, वाई मोटो भी दोस्तों अभी तक एक ही गोल स्कोर कर पाया है। और तीनों जो ऑप्शन है केवल और केवल ग्रैंड लीग के लिए ही ठीक रहने वाले हैं। अगर आप ग्रैंड लीग खेलना चाहते हो, आपको पता है कि फॉरवर्ड सेक्शन के जो प्लेयर्स होते हैं वो ऑलवेज इंपॉर्टेंट होते हैं ग्रैंड लीग के लिए, तो इसलिए ये तीनों ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए ठीक रहेंगे। अब मेरे अंदाज से अगर आप हेड टू हेड खेलना चाहते हो तो ये दो ऑप्शन दोस्तों आपके लिए बिल्कुल ठीक रहने वाले हैं। अगर आप हेड टू हेड के शौकीन हो, स्मॉल लीग के शौकीन हो, के ओनोसी को कैप्टन बना सकती हो और जी साकी को वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना, फिर आपका टीम अच्छा और स्ट्रॉन्ग टीम बन जाएगा। बात करेंगे दोस्तों इस सेक्शन की, यानी मिडफील्डर सेक्शन की। यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन डी ओलिवेरा देखने को मिलेंगे, के ओनोसी, सैम्पर, इनेस्टा, ये जो ऑप्शंस है वन बाय वन आपको इनके बारे में भी जानकारी देंगे। डी ओलिवेरा भी दोस्तों अभी तक एक ही गोल स्कोर कर पाए हैं। के ओनसी की बात करेंगे, अभी तक तीन गोल स्कोर कर चुके हैं और बाकी तरीके से भी आपको आसानी से स्कोर करके दे सकते हैं पॉइंट्स। सैम्पियर सेम्पियर के हवाले से आपको जानकारी दूं, नॉर्मल ऑप्शन है, ज़्यादा आपको अच्छा स्कोर तो करके नहीं दे सकता। इनस्टा इनस्टा अच्छे ऑप्शन है। इनस्टा ने दोस्तों अभी तक देखा जाए एक गोल और एक असिस्ट स्कोर किया है। कुल मिला के यहाँ पर कैप्टनसी ऑप्शंस की बात करेंगे, ये दो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और इन वाले ऑप्शंस को आप वाइस कैप्टन ट्राई कर सकती हो। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर हम डिफेंडर सेक्शन की। डिफेंडर सेक्शन में जी साकी ग्रैंड लीग में कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे, हेड टू हेड में वाइस कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे। अभी तक ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन दोस्तों इस प्लेयर से गोल की उम्मीद की जा सकती है। आपको chances created, key passes, tackles won, interceptions won, वहाँ से अच्छे से पॉइंट स्कोर करके दे सकता है। टीम मैकेनी को की अगर इसकी बात करेंगे, इसने अभी तक एक गोल स्कोर किया है। जी मिरोरा की बात करेंगे, इसने दोस्तों अभी तक गोल स्कोर किया है। बाकी यहाँ पर कोई भी ऑप्शन कैप्टनसी के लिए ठीक नहीं रहने वाला है। तो चलिए अब हम दोस्तों दूसरे टीम की बात करते हैं और तीसरे टीम की भी बात करेंगे, डिटेल में आपको जानकारी देंगे। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, घंटी दबा दे लेटेस्ट ड्रीम 11 के वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। चलिए दूसरे टीम पर डालते एक नज़र। ये जो पहला ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, ये मैंने चेंज किया है, OSK की तरफ से प्लेयर है और इसने दोस्तों लास्ट मैच में 130 से भी ज़्यादा पॉइंट स्कोर किए, एक penalty saved, goal saved, clean sheet, हर तरीके से दोस्तों इसने स्कोर किया। अगर इसको खेलने का मौका मिला ना इस मैच में तो ये ग्रैंड लीग में फिर से कैप्टनसी के लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहने वाले हैं। लास्ट मैच में 132 पॉइंट्स I think इसने स्कोर किया, जिसमें एक इसने क्लीन शीट किया, एक पेनल्टी सेव और दोस्तों गोल सेव किए हैं, बेहतरीन ऑप्शन है। इसके अलावा यहाँ पर अगर मैंने देख, देखा जाए तो मैंने एच यामागुची को पिकअप किया एज ए कैप्टन, ये ग्रैंड लीग के लिए टीम है। एच यामागुची अगर इसकी बात करेंगे, अभी तक इस लीग में एक गोल और दो असिस्ट स्कोर कर चुका है और बाकी तरीके से भी आपको स्कोर करके देगा। वाई फुकाड़ा की बात करेंगे, फुकाड़ा वाई फुकाड़ा ने अभी तक दो गोल स्कोर किए हैं, बेहतरीन ऑप्शन है। एच इंगिसी की बात करेंगे, एच इंगिसी ने दोस्तों अभी तक गोल किया है, बेहतरीन ऑप्शन है, इसके साथ भी आप जा सकते हो। और नीचे अगर बात करेंगे तो यहाँ पर मैंने एक फॉरवर्डर को ड्रॉप किया है, बाकी बिल्कुल सेम है। आर रिकुची की बात करेंगे, नॉर्मल ऑप्शन है, आप इसको अपने टीम में पिकअप कर सकते हो और highly risky grand league team में कैप्टन ट्राई किया जा सकता है। अगर आप नॉर्मल खेलना चाहते हो तो ट्राई मत करना। लास्ट टीम की बात करते हैं प्यारे दोस्तों, ये जो लास्ट टीम यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है ये भी ग्रैंड लीग के लिए है, कॉपी नहीं करना है, आप याद रखना। आपको फाइनल टीम इस टेलीग्राम पे मिलेंगे। इसमें फिर से गोल आपको यहाँ पर जो गोलकीपर है वो चेंज देखने को मिल जाएगा। एच इक्यूरा इसको VIS की तरफ से खेलने का मौका मिल सकता है। जी मिरमो इसके बारे में जानकारी दे चुका हूँ। वान शायद अभी तक एक गोल स्कोर कर चुका है। रिकुची के बारे में मैं आपको जानकारी दे चुका हूँ। कैप्टन अगर आप यहाँ पर इस इस टीम में ढूंढना चाहते हो तो ये दो कैप्टन बनाए जा सकते हैं। ये तो कैप्टन बिल्कुल भी नहीं, ये भी कैप्टन बिल्कुल भी नहीं, और यहाँ पर सैम्पियर को कैप्टन नहीं बना जा सक, बनाया जा सकता। अगर हाईली रिस्की कोई खेलेगा तो ले सकता है टीम में। डी ओलिवरा को कैप्टन नहीं बनाया जा सकता। यहाँ पर अगर वह फुकाड़ा की बात करेंगे, ये अच्छे ऑप्शन है। हिमागुची है, कौन सी है, और नीचे दोनों forward sections important options grand league के लिए रहने वाले हैं। हेड टू हेड के लिए मैंने आपको ऑप्शंस बता दिए और दूसरा ऑप्शन यहाँ पर जो था उस वही आपको पिकअप करना है, बाकी किसी भी ऑप्शन के साथ नहीं जाना है। कुल मिला के आप छः टीम्स के साथ खेल सकते हो।
छः प्लेयर्स मतलब छः टीम्स के साथ अगर खेलोगे तो छः कैप्टन चाहिए आपको। तो वो मैंने आपको तकरीबन बता दिए कि कौन से कौन से ऑप्शन ठीक रहेंगे। अब आपको टीम्स मिलेंगे टेलीग्राम पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जल्दी से ज्वाइन कर लेना। हम दोस्तों मिलेंगे टेलीग्राम पर ही। यहाँ से दीजिए इजाज़त, bye bye, best of luck, see you soon and love you to all.